तो मैं लोग अब T20 World Cup जो है सूपर 8 की स्टेज के और भरता नज़र आ रहा है जहाँ हल्ग ग्रुप की अल्मोस्ट हमें एक टीम कौलिफाई करती हुई नज़र आ चुकी है ग्रुप D की जहां तक बात है तो सूपरी का पहली टीम बनी है जिसने कौलिफाई किया है सूपर 8 के लिए हाला कि आखरी पूल्ट स्टेज का मुकाबला इनका बचा हुआ है अगेंस्ट नेपाल मैश नमबर 31 जिसे आज हम अपने इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं मुकाबला खेला जाएगा अरनोस वेल ग्राउंड किंग्स टाउन सेंड विंसेंट में अब इस मुकाबले से जुड़ी A to Z डीटेल अपटेट्स के साथ CLG आपके समख शाजर हो चुका है जहां आप बहतर समी करने के साथ एक बेटर प्रेडिक्शन की ओर बढ़ सकेंगे कौन से है वो खास खिलाडी जिन पर रखनी चाहिए हम सभी को नज़र है हमारी फेंटिसी टीम का हिस्सा बन सकते हैं आखिर वेन्यू का अनलिसिस क्या कहता है फाइनली क्या नेपाल इस मुकाबले में साथ अफरिका को टक कर दे सकती है क्योंकि अभी तक के जितने तीन मुकाबले साथ अफरिका ने खेले हैं कहीं न कहीं किसमत का इन्हें काफी साथ मिला है चाहे वो श्रिलंका हो, बांगलादेश हो, सभी के खिलाफ इन्होंने महनत मशक्कत करते हुए, लड़ते जगरते मुकाबला जीता है तो आईए फटाफट से सबसे पहले नज़र डालते हैं वेन्यू की ओर बाई लोग, सेंड मिंसेंड में अभी तक T20 फॉल मैट के तीन मुकाबले हुए हैं, दो मैचस पहले बल्ले बाजी करते हुए और एक मुकाबला सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने चीता है अवेरेज स्कोर यहाँ पर पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम का रहता है 149 रंस, हाइस्ट स्कोर यहाँ पर बनाया है बंगलादेश ने 159 रंस फॉर 5 विकेट्स और लोएस्ट स्कोर रहा है पाकिस्तान का 135 रंस फॉर 7 विकेट्स अब अगर स्कोरिंग बैटन की बात करी जाए तो 1.500 से नीचे एक बार स्कोर रहा है, 1.500 से 169 के बीच दो बार स्कोर गया है यहाँ पर दोस्तों बॉलर्स के प्रदर्शन पर भी अगर कॉर करें तो एक मुकाबला जो की इस T20 वर्ल्ल कप में हुआ है उस मुकाबले में तेरा विकेट्ट चटकाए गए थे, पेसर्स नेचे और स्पिनर्स के जोली में साथ विकेट्ट के रहे हैं यानि कि यहाँ पर इस अपकमिंग कॉंटेस्ट में कुछ बदलाव साउथ अफरिका भी करती नजर आ सकती है अगर आप बात करें प्लेंग 11 की तो दोस्तों यहाँ पर मारको एंसन की जगे हमें सबसे पहले तो बियोरिंग फॉर्चून देखने को मनाजर आ सकते हैं वा साथ ही साथ पुटेंशल चेंज की तौर पर तपरेश शामजी को भी टीम में शामल किया जा सकता है साथ अफरिका as I have said qualify कर चुकी है तो यहाँ पर कुछ चेंजिस करने की छोटी सी विंडो जरूर निकल गया आती है हलाकि साथ अफरिका के बल्ले बाजों के प्रदर्शन को देखते हुए यहाँ अभी भी इस मुकाबले को खेलना बहर ज़रूरी है साथ अफरिका को अपने बल्ली बाजी से जस्टिस नहीं दे पाई है यहाँ पर अगर में स्ट्रीम बैटर्स की बात कर लिजा है तो ट्रिस्टन स्टब्स, हैंटरिक लासें और डेविड मिलर तीन मैचेज में यही तीन ऐसे बल्ले बाज रहे हैं ने कभी न कभी कही न कहीं एक कैमियो पारी खेली है स्टब्स ने नीधर लैंड्स के खिलाफ 33 रन की पारी खेली थी वो भी 37 गेंदों में एंडरिक लासें ने 44 गेंदों में 46 रन बनाये थे महराज हों कगी सुराबाडा, एंडरिक नौर्किया या फिर ओटनील बाटमेन भई महराज के हाँ तीन मैचेज में 5 विकेट लगे हैं और एज़ा स्पिनर ये एक बार फिर इस ट्रैक पर कारगर साबित हो सकते हैं और यहाँ पर तबरे शामजी का भी सपोर्ट मिल सकता है इन दिस अपकविंग कॉंटेस्ट वहीं, अज़ा फास बोलर, यहाँ पर एंडरिक नौर्किया ने भई तबाही मचा रख की है तीन मैचेज में 8 विकेट चटका दिये हैं कजी सुराबाडा के हाँ चार विकेट लगे हैं और ओटनील बाटमेन ने भी 5 विकेट चटका है तो यहाँ पर यह साथ खिलाडियों पर एक बार फिर नज़रे सभी की रहने वाली है हालगी साउथ अफरिका के टॉप ओडर रीजा हेंड्रिक्स और कुिंटन डिकॉक के पास अलॉग विद एजन मार्करम भाई मौका है इस मुकाबले में अपनी फॉर्म को वापस लाने का अगर हम इनके ऑपोनेंट्स की बात करें यानि की नेपाल की तो भाई जैसा की एक्सपेक्टिड था प्रदर्शन भी हमें वैसा ही नज़र आया है केंद बाजी में तीन बॉलर्स इंपॉर्टेंट है सबसे पहले तो मिडल ओर्डर में डिपिंदर सिंगी एरी जो की हैसल आल राउंडर टीम के लिए हमेशा से फाइदेबन साबित हुए है साती साथ सोम पालकामी और अभिनाज बोहरा ने एक एक विकेट निकाला है अब लाइनप पे अगर आप गौर करें तो टॉप ओर्डर यहाँ पर भी फेल होता दिखाई दिया है हलाकि बल्ले बाजियों की तोर पर कप्तान रोहित पोडेल टीम के लिए रन स्कोर करते नजर आये थे अगेंस नीदर लैंड 37 गेंडों में इन्होंने 35 रन की पारी के लिए थी इनके अलावा भाई आप स्कोर कार्ट पे नजर डाल सकते हैं कोई भी बल्ले बाज एक्सेप्ट करन केसी कोई भी ऐसा बल्ले बाज रहा नहीं था जिसके बल्ले से सम्मान जरक स्कोर आया हो फिलाल के लिए दोस्तों as expected and undoubtedly साउथ अफरिका का अपर हैंड है और यहाँ पर जो स्ट्रगल साउथ अफरिका पिशले तीन मैचेज में कर रही है शायद इस मुकाबले को one-sided निकाल सके इस upcoming contest पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है अब finally इस pre-match analysis को सुनने समझने के बाद अपना opinion भी comment section में जरूर रखिएगा इस वीडियो में बस इतना ही जंद हाजर होंगा क्रिकेट की और तमाम अपडेट के साथ तब तक के लिए CLG के साथ जुड़े रहे सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की घंटी बजा दे